Hello friends, welcome back to the Netset Corner YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे West Bengal state eligibility test के बारे में, यानी डब्ल्यू बी सेट। तो डब्ल्यू बी सेट एग्जाम होने वाला है नाइन्थ जनवरी में, यानी दो दिन बाद। आज सात तारीख है जनवरी का, तो दो दिन बाद जो है एग्जाम होने वाला है। लेकिन उससे पहले हम लोग को दो तीन अपडेट मिल रहा है पोस्टपोन रिगार्डिंग, तो पूरा न्यूज़ जो है यहाँ पर कवर करेंगे, क्या हो रहा है, ठीक है, क्या अपडेट आया है। तो उससे पहले दोस्तों, अगर चैनल आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर वन स्क्रीन आप लोग देख सकते हैं, West Bengal government college teachers association की तरफ से एक नोटिस दिया गया है to the chief minister of West Bengal, plus उसके साथ एजुकेशन मिनिस्टर को भी दिया गया है, प्लस आपका ये जो है आपका डब्ल्यू बी सी एस सी का जो आपका चेयरपर्सन है, प्लस सेक्रेटरी को भी ये फॉरवर्ड किया गया है ये नोटिस। तो इसमें क्या है, ये नोटिस है दोस्तों छः तारीख का, यानी कल का नोटिस था। इसमें बताया गया है, यानी एक अपील किया गया है, अर्जी किया गया था ताकि ये पोस्टपोन हो जाए ये नाइन जनवरी एग्जाम। नाइन जनवरी में जो आपका डब्ल्यू बी सेट एग्जाम होने वाला है वो पोस्टपोन करने के लिए ही दोस्तों ये नोटिस दिया गया है। उसका रीजन भी आपका वैलिड रीजन है यहाँ पर, क्योंकि आप, आपको सबको पता है ये अभी जो कोरोना सिचुएशन है, पैंडेमिक सिचुएशन, ये कोरोना का जो न्यू वेरिएंट है ओमिक्रॉन, ये बहुत ज़्यादा जो है आपका स्प्रेड हो रहा है, बहुत ज़्यादा अमाउंट में, बहुत तेजी में जो है इंक्रीज हो रहा है। मैं आपको ग्राफ दिखा रहा हूँ, यहाँ पर ग्राफ देखिए। तो दोस्तों वन स्क्रीन आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कोरोना की ग्राफ, यहाँ पर ये लिया गया है न्यूज एटीन बांग्ला से। यहाँ पर देखिए तीन तारीख में कोरोना जो आपका केसेस था वो छह हजार अठहत्तर था, यानी सिक्स थाउजेंड कह सकते हैं। इसके बाद चार तारीख देखिए, एक दिन का गैप, ठीक है, एक दिन का गैप नहीं है, एक दिन बाद वो हो गया है नौ हजार, यानी यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना अमाउंट में इंक्रीज हुआ है, तीन थाउ-, थ्री थाउजेंड यहाँ पर इंक्रीज हुआ। फिर इसके बाद देखिए और भी पाँच हजार इंक्रीज हुआ पाँच तारीख में, देखिए चौदह हजार हो गया। फिर इसके बाद देखिए आपका छः तारीख में कोरोना कितना केसेस हुआ, पंद्रह हजार, ठीक है, लगभग साढ़े पंद्रह हजार केसेस आज देखिए आप सुबह हम लोग को देखने को मिला है। लेकिन आज का जो रिपोर्ट है वो नहीं आया है, आज भी इंक्रीज होगा। तो आप लोग देख सकते हैं ग्राफ कितना अपवर्ड जा रहा है बहुत तेजी से, ठीक है। तो इसकी वजह से जो है कॉलेज जो आपका टीचर्स एसोसिएशन की तरफ से एक अपील किया गया है ताकि ये पोस्टपोन हो जाए। और पोस्टपोन के रिगार्डिंग दो न्यूज और भी है, मैं आपको दिखा रहा हूं, देखिए। सो दोस्तों वन स्क्रीन आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर न्यूज आर्टिकल, ये आप देख सकते हैं न्यूज एटीन बांग्ला से है, न्यूज एटीन बांग्ला न्यूज़पेपर है और एक न्यूज चैनल भी है। यहाँ पर पोस्टपोन रिलेटेड ही यहाँ पर एक न्यूज आया था कल।
ये यहाँ पर पूरा बहुत बड़ा आर्टिकल है, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो मैं लिंक आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसके बाद एक न्यूज़ और आया है, एबीपी न्यूज़, ठीक है, ये भी बंगाली न्यूज़ है। तो यहाँ पर भी पोस्टपोन रिलेटेड आज ही मॉर्निंग में एक न्यूज़ आया है यहाँ पर। और जैसे कि हम लोग को पता है स्कूल कॉलेज सब कुछ बंद है यहाँ पर कोरोना की केसेस की वजह से, प्लस हेल्थ यूनिवर्सिटी का जितना भी एग्जाम था सब कुछ जो है अभी पोस्टपोन कर दिए हैं, ठीक है। अभी हम लोग दोस्तों देख लेते हैं West Bengal college service commission का जो आपका ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है, उसमें जाके उसमें क्या अपडेट आया है हम लोग देख लेते हैं एक बार। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं W B C S C online dot in यानी West Bengal college service commission का ऑफिशियल वेबसाइट में आ चुके हैं। यहाँ पर लेटेस्ट जो न्यूज़ था वो आपका देख सकते हैं तीन एक दो हज़ार बाईस का था, तीन तारीख का। तो तीन तारीख में क्या आया था दोस्तों, तीन तारीख में रिवाइज एग्जाम टाइम दिया गया था, जो साढ़े नौ बजे से एग्जाम शुरू होने वाला था वो साढ़े दस से कर दिया था। तो नोटिस भी देख लेते हैं दोस्तों, मान स्क्रीन आप लोग देख सकते हैं ये पीडीएफ। पीडीएफ में क्या आया था दोस्तों, इस नोटिस में सिर्फ बताया गया था जो एग्जामिनेशन टाइम है वो रिवाइज कर दिया गया है। रिवाइज करके क्या हुआ है, देखिए पेपर वन का पेपर शुरू होगा साढ़े दस बजे मॉर्निंग, जो कि साढ़े नौ था, ठीक है, उसको एक घंटा एक्सटेंड करके साढ़े दस कर दिया गया है। और पेपर पेपर टू था ग्यारह बजे से, ठीक है, ग्यारह को एक्सटेंड करके एक घंटा ट्वेल्व नून कर दिया गया है, यानी दोपहर का बारह बजे शुरू होगा एग्जाम, ठीक है। और रिपोर्टिंग टाइम मॉर्निंग का जो है आपका एट ए एम था, उसको नौ बजे कर दिया गया है, यानी एक घंटा जो है एक्सटेंड कर दिया गया है। बस इतना ही आपका लेटेस्ट अपडेट है। अभी तक दोस्तों पोस्टपोन रिगार्डिंग कोई भी अपडेट नहीं आया है। पोस्टपोन रिगार्डिंग अगर आपका कोई अपडेट आता है तो मैं दे दूंगा। और मेरा पर्सनल ओपिनियन यह है कि West Bengal SET examination postpone होना चाहिए। इसका कारण भी वैलिड है, आपको मैंने पहले ही दिखाया कि कोरोना जो है बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, तो मुझे लगता है कि ये पोस्टपोन होना चाहिए। आपको क्या लगता है आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं। और पोस्टपोन अगर होता है तो ज़रूर आज ही पता चल जाएगा, आज शाम तक वेट कीजिए, ठीक है, आज ही पता चल जाएगा नोटिस में। और अगर नहीं होता है, अगर कोई अपडेट नहीं आता है तो उसका माने यही है कि आप लोगों का एग्जाम नौ तारीख होने वाला है, ठीक है, ज़रूर होगा। नहीं अगर अपडेट नहीं आता है तो आपका एग्जाम नौ तारीख चांसेस है, ठीक है, नाइन्टी परसेंट चांसेस है कि होगा। और मुझे तो लगता है कि पोस्टपोन होना चाहिए, इसका कारण भी मैंने बोला। आपको क्या लगता है आप लोग ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं।
और अगर होता है तो उसका भी जो है बैड इम्पैक्ट पड़ेगा कैंडिडेट्स के बीच। और क्योंकि आप लोगों को सबको पता है कि किस तरीके से जो है ये वेरिएंट बहुत तेज़ी से जो है स्प्रेड हो रहा है, सबको पता है, ठीक है। ये आपका जो एजुकेशन मिनिस्टर है हम लोग का, वो भी बात कर रहे हैं ये चीफ मिनिस्टर के साथ। तो आज हम लोग शाम तक देखते हैं, इसके बाद ही हम लोग को पता चल जाएगा क्या एग्जाम होगा या पोस्टपोन होगा, क्या होगा, क्या होगा, सब कुछ हम लोग को सब कुछ पता चल जाएगा। तो आज शाम तक वेट कीजिए और पढ़ते रहिए। 9 तारीख को सामने टारगेट करके आप लोग पढ़ते रहिए, तो हम लोग देखते हैं क्या अपडेट आता है। Thank you for watching this video, thanks a lot.